केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज यानी एक फरवरी को देश का आम बजट पेश किया है। इस बजट से युवाओं को काफी उम्मीदें थीं, जिसे लेकर निर्मला सीतारमण उनकी उम्मीदों पर खरी भी उतरी। सरकार ने दावा किया कि इस बजट में मिडिल क्लास से हाई क्लास तक सभी परिवारों को बड़ी-बड़ी स्वागत दी है। इसी बीच निर्मला सीतारमण के बजट के बाद मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने भी एक बयान दिया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर viral हो रहा है। जब मंत्री से मीडिया ने पूछा कि आप इस बजट में क्या कहना चाहेंगे, तो सुनिए मंत्री जी ने क्या कहा।
और मैं धन्यवाद इसलिए भी देना चाहता हूं कि भारत सरकार का जो बजट प्रस्तुत हुआ है, बजट पूर्व उन्होंने सारे देश के सभी राज्यों के वित्त मंत्रियों को बुला करके उन्होंने बजट पूर्व चर्चा की थी, सुझाव आमंत्रित किए थे और उन्हीं को कहीं न कहीं।
जिसके बाद मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता Narendra Saluja ने इस वीडियो को ट्विटर पर साझा करते हुए मध्य प्रदेश वित्त मंत्री को घेर लिया। सलूजा ने अपने ट्विटर पर लिखा कि वित्त मंत्री जी कह रहे हैं कि इस बजट को लेकर सारे देश के सभी राज्यों के वित्त मंत्री को बुलाकर चर्चा की थी। देश के बजट के लिए सारे देश के सभी राज्यों के वित्त मंत्री को बुलाकर उनसे चर्चा यह कब से होने लगा। वाकई शिवराज जी का मंत्रिमंडल किसी अजूबे से कम नहीं है।